नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel आपका astro mitra पर। और आज हम बात करने जा रहे हैं हाथों की choti magar अत्यंत अत्यंत महत्वपूर्ण रेखाओं के बारे में। तो जैसा कि पिछला वीडियो मैंने बनाया था जिसमें मैंने हाथों की प्रमुख रेखाओं के बारे में बात की थी, तो जिसने भी वो वीडियो नहीं देखा है कृपया मेरे चैनल पर जाके उस वीडियो को देख लें। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को कृपया सब्सक्राइब कर दें और भी लाइक कर दें। तो चलिए बात करते हैं हाथों की छोटी अत्यंत महत्वपूर्ण रेखाओं के बारे में। तो सबसे पहली रेखा है दोस्तों विवाह रेखा। ये जो हमारी उंगली के नीचे एक रेखा आपको दिख रही होगी दोस्तों, उसे हम विवाह रेखा कहते हैं। ये कभी-कभी एक या दो भी दिखती है, उसके बारे में हम बाद में बात। हमारे जीवन की अति महत्वपूर्ण घटना होती है और यह यह दर्शाती है, अगर एक दो या तीन दिखाई दे तो सबसे लंबी वाली जो रेखा होती है हम उसे ही विवाह रेखा मानेंगे। चलिए दूसरी महत्वपूर्ण रेखा के बारे में बात करते हैं। तो ये आप देख रहे होंगे हमारे अनामिका उंगली और मध्यमा उंगली के बीच में एक सीधी छोटी सी रेखा दिखाई दे रही है, उसे हम विद्या रेखा कहते हैं। ये हमारे स्व अध्ययन की रेखा होती है, जो स्किल हमारे अंदर डेवलप होता है जीवन के अनुभव को लेते हुए, तो वो अनुभव को दर्शाती है। किसी कम पढ़े लिखे व्यक्ति के अंदर भी यह विद्या रेखा हो सकती है या पाई जाती है। आइए तीसरी महत्वपूर्ण रेखा के बारे में बात करते हैं। तो यह रेखा हमारे मंगल रेखा से होकर सूर्य के उंगली तक पहुंचती हुई प्रतीत होती है। यह रेखा हमारे पुण्य रेखा कहते हैं इसे। ये जब रेखा हाथ में हमें दिखाई पड़े तो आप यह समझें कि यह रेखा आपको बहुत ही शुभ होती है। यह रेखा आपको बहुत ज़्यादा अचल संपत्ति देने वाली होती है। ये हमारे पूर्व जन्मों के किए हुए पुण्य को दर्शाती है। तो जब यह रेखा बनती हुई दिखाई दे तो समझिए ये आपके जीवन में आने वाले धन संपत्ति का शुभ संकेत है। तो चलिए चौथी रेखा के बारे में बात करते हैं। तो वही पूर्व पुण्य रेखा के नीचे एक छोटी खड़ी रेखा दिखाई दे, लेकिन ये छोटी होती है।
छोटी रेखा शुभ संकेत नहीं माना जाता है। यह हमें कोर्ट कचहरी मुकदमा में से होने वाले परेशानियों के बारे में बताती है। तो आइए बात करते हैं दूसरी रेखा के बारे में। ये अंगूठे के नीचे आप एक रेखा देख रहे होंगे। ये रेखा मंगल रेखा कहा जाता है इसे, लेकिन यह परेशानी की रेखा है। ये हमारे जीवन में होने वाले दुख, चिंता और परेशानियों के बारे में बात करता है। तो जब यह रेखा आपको बनती हुई दिखाई दे तो ये आपको अच्छा संकेत नहीं है। आइए बात करते हैं दूसरी रेखा की। तो एक रेखा ये चंद्रमा पे आपको दिखाई देगी। ये एक या दो या तीन या उससे भी ज़्यादा हो सकती है। ये हमारी यात्राओं के बारे में बताती है। ऐसी रेखा होने पर व्यक्ति का मन यात्राओं में लगा हुआ रहता है और वो विदेश यात्रा भी करता है। तो आइए दूसरी रेखा के बारे में बात करते हैं। तो ये उंगलियों पे जो आप खड़ी रेखा देख रहे हैं, ये हमारे बाहरी जीवन में हम लोगों से किस प्रकार मिलते हैं, यह रेखा हमें, इस रेखा से हमें पता चलता है कि बाहरी दुनिया के लोगों से हम किस प्रकार मिलते हैं दोस्ती पूर्वक प्रेम पूर्वक। तो ये खड़ी रेखा हमें बताती है कि ये सीधी खड़ी रेखा जब हमारे हाथों में होती है तो इससे पता चलता है कि हम बाहरी लोगों से बहुत अच्छे और मित्रवत व्यवहार से मिलते हैं। तो ये हुई हमारे हाथों की छोटी मगर अति महत्वपूर्ण रेखाएँ। तो अगले वीडियो में हम तो आज का ये वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।